नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अगर आपके पास रियलमी का फ़ोन है और realme Narzo 50a, 50i या फिर आपके पास 30a है या कोई भी फ़ोन हो रियलमी का, रियलमी you आई 2.0 है अगर उसमें, तो आप किस तरह से fingerprint ऐड कर सकते हैं। अब देखो, fingerprint ऐड करने के लिए आपको क्या करना होगा, ऐसे स्क्रॉल करना होगा और जाना होगा सेटिंग में, और सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पे पासवर्ड एंड बायोमेट्रिक्स पे जाना है। इसमें आपको ऐड fingerprint पे जाना है और पहले वाला पासवर्ड आपको डालना है, या फिर आपका स्क्रीन lock, पैटर्न lock अगर नहीं लगा हुआ है तो पहले लगाना पड़ेगा, है ना। तो मैं यहाँ पे अगर मान के चलो मेरा पैटर्न lock नहीं लगा हुआ होता तब कैसा होता, मैं दिखा देता हूँ आपको। एक बार मैं अपना पैटर्न lock बंद कर लिया हूँ। तो अब अगर डायरेक्ट ऐड पे जाओगे ना तो ऐसे आएगा, मतलब बोलेगा कि पहले आप ना ऐसे पैटर्न मैंने सेलेक्ट कर लिया, अब पैटर्न पहले मैं set कर लेता हूँ, यानी कि ये जो लगाया ना ये स्क्रीन lock लगाया। अब ऐड fingerprint का ऑप्शन आता है, तो ऐड fingerprint का जैसे ही ऑप्शन आए आपको यहाँ पर fingerprint मिल जाता है। तो ऐसे आपको टच करना है और जैसे ही वाइब्रेशन हो रिमूव कर लेना है, ठीक है। कंटिन्यू कर लेना है, फिर से टच करना है, जैसे ही वाइब्रेशन हो रिमूव कर लेना है, ठीक है। अब देखो, तो अब यहाँ पे आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब आप चाहो तो दूसरा फिंगर भी आप इनरोल कर सकते हो, ठीक है। यहाँ पे सॉरी फेस इनरोल कर सकते हो चाहो तो, और दूसरा फिंगर अगर इनरोल करना है तो ऐसे जाना है और फिर आपको ऐसे फिंगर यहाँ पे अपना प्लेस करना है। तो इसी तरह से आप यहाँ पे सॉरी दूसरा फिंगर करना होगा ना, तो सेम फिंगर करोगे तो नहीं लेगा, तो दूसरा फिंगर इस तरह से मैं यहाँ पे प्लेस करके चाहूँ तो दो फिंगर भी ऐड कर सकता हूँ। अब इसके फ़ायदे भी बताऊँगा दो फिंगर के क्या होते हैं। तो यहाँ पे मैंने दूसरा फिंगर भी अपना लगभग ऐड कर ही चुका हूँ, देख सकते हैं। तो यहाँ पे हो गया है। अब देखो फिंगर तो लग चुका है। अब fingerprint का इस्तेमाल किस पर्पज़ से करना चाहता हूँ, तो ऐप lock के लिए अगर करना है तो इसको भी आप ब्लू कर दोगे, और प्राइवेट से फ़ोटो हिडन वगैरह देखने के लिए हाइड फोटो वगैरह इस तो इसको भी ब्लू कर दोगे, यानी कि जो जो ब्लू होगा ना उस उस पर आपका यहाँ पे fingerprint काम करेगा। तो फिलहाल मैं स्क्रीन lock के लिए इस्तेमाल करने वाला हूँ। अब यहाँ पे एक चीज़ और याद रखना, fingerprint for hidden apps quick start. तो आप अगर दो फिंगर ऐड करोगे तो ये वाला ऑप्शन इनेबल हो जाएगा, और आप इससे चाहो तो किसी एक फिंगर को सेलेक्ट करके आप इससे हिडन ऐप को, मतलब जैसे ही फिंगर लगाओगे ना आपको हिडन ऐप्स दिख जाएगा, ठीक है। तो आप कर सकते हो। हालांकि हिडन ऐप्स के ऊपर मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, तो आप देख लीजिएगा। तो यहाँ पे इस तरह से fingerprint आप set कर सकते हो। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, जब मैं अनलॉक करूँगा तो यहाँ पे नॉर्मली फिंगर सिर्फ यहाँ पे टच करूँगा तो ये अनलॉक हो जाएगा इस तरह से। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।